अगर चार भाईयों में तीन भाई रोजगार से हैं एक भाई बेरोजगार है तो वो मिलकर उसका ध्यान रखते हैं बेटा बेरोजगार है तो बाद मरते दम तक उसका ध्यान रखता है क्योंकि हमारे हैं कहा गया जो कमाएगा वो खिलाएगा जो आया है वो खाएगा अरे भाई आप तो सिर्फ आदमी तक रहे हमारी ये सोच इतनी व्यापक थी मैंने का नहीं जूट के पुलंदे कैसे रखे गए अगर आपको मेंसे बहुत को ध्यान हो तो जब पित्र पक्ष आता है शाद पक्ष जिसमें पूरवजों के लिए किया जाता है तो उस दिन जिस दिन आप अपने पूरवजों का तरपन करते हैं उस दिन क्या होता है तीन खाने के हिस्से निकाल के रखे जाते हैं किसके लिए? एक कुट्टे के लिए, एक कववे के लिए और एक गाय के लिए. क्यों? हमारे यहां गाय देवतुल्ले पशु माना गया है, हाइस पेडिस्टिल पे है. कुट्टे को शम्शान का ये देवता भैरों का वाहन माना गया है, end of the life की तरफ दर्शाता है, और कवव उस प्रकार की शेणी का जन्तु है, जो कि तमाम गंदियों को साफ करता है. यानि हम सिंबॉलिकली यह कह रहे हैं कि अगर भगवान ने हमको सबसे डेवलेप्ट क्रीचर आप दी अर्थ और आप दी युनिवर्स बनाया है, तो लोईस से लेके हाइस तक हर आदमी का ख्या रखना हमारा करतब है, हर जीव जन्तु का क्या रखना है, वह वहां तक पहुंचे, नहीं पहुंचे, इसलिए मैं कहता हूँ कि सिस्टेमेटिकली बैट कर आप लोगों के दिमागों में, हम लोगों के दिमागों में, दो दो तिन तिन पीडी से ऐसी चीज़े बैठाई ग होगा, अब मैं दूसरी बात की तरफ आता हूँ, आप जितनी हिंदी फिल्में देखी होगी, वही मैंने तो हिंदी और इंग्लिश के लावा नहीं देखी, एक आधा उर्दू की फिल्मी देखी है, अन्य भाचाओं की तो फिल्में मैंने देखी नहीं हूँ, मगर हर फिल्म में शुद्ध हिंदी बोलने वाला करेक्टर या तो विलेन होगा या कमेडियन होगा ये धीरे-धीरे हमारे दिमाग में बैठ गया हीरो क्या बोलेगा 60, 70 और 80 के दशक तक उर्दू मिक्स धिन्दी बोलता था पिछले 20 साल से इंगलिश मिक्स धिन्दी बोलते है आप सबने वो गाना सुना होगा विनोध खन्ना जी जिनकी डेथ हो गई एक उनके उपर है जिसको कमेडियन गाना मना जाता है प्रिय प्रानेश्वरी यदि आप हमें आदेश करें तो प्रेम का हम सी गणेश करें ये गाना क्या मना जाता था कमेड़ी का और इग्जैक्ली इग्जैक्ली यही गाना यही वर्ज का गाना इप्तिदाए इश्क में हम सारी रात जागे अल्ला जाने क्या होगा आगे यह अच्छा गाना और इतना ही नहीं जेहाल मुस्किन मुगंबुर अंजिस बाहर हिजरा में सारा दिल है इसमें दिल के लावा कुछ समझ में है या नहीं हिंदी के सब्द आ जाए अरे यह सहाब बड़ी कटिन हिंदी बड़ी क्लिष्ट हिंदी कहां से ले आए अगर साफ साफ उर्दू भी बोल दिया यह कहां ले आए अंग्रेजी मिक्स्ट होना चाहिए अंग्रेजी मिक्स्ट होकर हम यह सारी चीज़ें हम लोग के दिमागों में बैठा ली जा रही हम कहां जा रहे हैं एक छोटा दो धारन आपको देता हूं मैं किसी भाशा के प्रती संबान या असंबान नहीं वेक्ते करना चाह सिरी और पंजी פंजाभी जिस अक्सेंट में बोलता है एक बिहारी जिस अक्सेंट में बोलता है एक तमेलो केर राइट जिसरेंट में भाजरी अन एक प्रकार के शब्द एक साथ इतना साइंटिफिक इंस्टुमेंट हमारे पास और हमें समझाय जा रहा है कि नहीं छोड़ दो वैसी बात हो गई कि हमारे पांट फोन है मगर दुनिया जो है वो पुराना वाला जो नोकिया हम यूज करते हैं तो उसके बीचे भाग रही है तो नहीं लिए हम तो उसकी के साथ चलेंगे का सबसेड़ी खतम हुई तो कुम मेले का विशय आ गया कुम मेला हम सब जानते हैं कुम मेले का एक आस्पेक्ट आप लोने कभी ध्यान दिया है कुम मेला कितने साल में एक बार पढ़ता है बारा साल में एक बार क्यों पढ़ता है क्योंकि वो जुपिटर की साइकल पर आधारी तो ब्रहस्पत ग्रह हर बारा वर्ष के बाद अपना एक चक्कर पूरा करके उसी राशी में दुबारा आता है इसलिए कुम्ब मेला बारा वर्ष में एक बार पढ़ता है हजारों सालों से चला आ रहा है ठीक है तो इसका अपना हमको पता था ना कि ब्रहस्पत की साइकल बारा साल की है इनको तो भी सौ साल पहले पता चला कि ब्रहस्पत की साइकल बारा साल की है और उसके बाद हमको समझा जिया जाता है नहीं साव हम अंसाइंटिफिक थे अब आप एक और बड़ी मज़धार बात देख लीजें सूरी ग्रहन और चंदर ग्रहन पढ़ता है तो उसका डेट और टाइम कौन तै करता है सरकार गोशना करती है ना टीवी पे आता है रेडियो पे आता है अखबार में आता है किस बेस पे आता है नासा की फिजिकल अब्जर्बेटरी बताती है यह फ़ना तारिक को इतने बचके इतने मिनट पे सूर ग्रहन या चंदर ग्रहन पढ़ेगा सुलार एकलिपस और लिउनर एकलिपस एकस्पेंडिंग युनिवेर्स की थोठी दी उससे पहले एकस्पेंशन आफ ते पहले इस्थे नहीं पता था 1900 में मैक्स आख़की साइनटिस्ट हुए जिनों नहीं लाइट की क्वांटम की थोठी दी पोटॉंस वाली उससे पहले propagation of light ही नहीं पता था 1897 में जे जे टॉम्सन एलेक्ट्रॉन खो जा उससे पहले आप मानते थे atom undivisible है और 1633 में आप ये कहते थे गैलीरियों को फासी दे रहे थे इस बात के लिए कि उसने कहा sun revolves round earth गलत है तो भाईया आप 380 साल चलके जहां पहुँचे हैं हमारा पंचान तो युदिष्टिर के जमाने से एज़िटिस चला रहा एक कामन से उसका है मतलब ये logic नहीं है ये तो scientific फिर भी हमें समझाया जाता है कि साथ जो हमने सोचा उसम हम unscientific थे हम गलत थे बड़ी मज़दार बात है in a span of living generation पचास साल में देखे ये जो अर्वन अकसल से उन्होंने हमारे दिमागों में क्या क्या भरा और fact क्या था पचास साल पहले जिस जिस चीज का मजा कुराया गया वो चीज आज ठीक उसके उलट हो गई पचास साल पहले कहते थे अरे यार ये अगर खेती करनी है तो mechanized forming chemical fertilizer यूज करो गाय के गोबर से कोई खेती होती आदमी चांद पहुँचिया तुम गाय के गोबर पर पड़े हो आज नहीं नहीं और्गनिक फार्मिंग गेते है पचास साल पहले क्या कहते थे अरे भाई ये जड़ी बूटी और फल पत्ती खाने से कोई इलाज होता है नीम हकीम खत्रा है जान खाना है तो नई दवाएं खाओ क्रोसीन, मेटासीन, टेरामाइसीन आज आप क्या कहते हैं नहीं नहीं केमिकल नहीं हर्बन मेडिसीन की तरफ जाओ ठीक आज से केवन पचास साल पहले आप ये कहते थे जब हम कहते थे पेडों की रक्षा करो जंगल की रक्षा करो पहाड की रक्षा करो आज उननिस सो बाननबे के रियर डिजनेरों से लेके 2009 के कोपनहेगन से लेके 2016 के परिश तक आप कहते हैं नेचर फ्रेंडी डेवलप्मेंट करो भाईया सब कुछ उलगता जा रहा है जो हमने कहा जिसका आपने मजाग उड़ाया वो सब कुछ सही होता जा रहा अब मैं एक और बात कहूंगा जिसका की बहुत मजाग उड़ाया गया कहते थे इलहाम हो जायेगा वो कहते हैं तो क्या बेवकूफ है हाव इस पॉसेबल ऐसा कहीं हो सकता है क्या कि जाके ध्यान लगाया हो ज्यान प्राप्त हो गया If you want to attain knowledge you must outreach understand the things, meet the people visit the place like what Darwin has done अब पचास सालवार मैं आपसे पूछता हूँ आपको New York Times अगबार पढ़ना है तो दो रास्ते हैं एक यहाँ से दिल्ली से New York की फाइट पकड़िये सोला से 22 गंटे लगेंगे depending upon your flight और आज का अगबार कल पढ़िये और दूसरा है कि मोबाइल पर डाउनलोड करिये खट से और पढ़ दिये क्यों? आपके हाथ में डिवाईस है जिसने डिवाईस बना, इसने सौफ़ेर भी बनाया है और जिसने सौफ़ेर बनाया, उसने सपोटिंग नेटवर्ग भी बनाया है उसी धंग से हमारा शरीर एक डिवाईस है तो इसके अंदर मन्बूतिचे तहंकार और कॉंशेस एक सौफ़ेर है और उसका कनेक्टिंग नेटवर्क भी है बस नेटवर्क से कनेक्ट होना है और सब डाउंडोड है और अंत में मैं एक उधारण दूँँगा सब कुछ कहा जाता था कि पैसे के कारण सोशन हुआ इसलिए खड़े हो जाओ लोगों के साथ भिड़ जाओ हमारे हाँ परंपरा में त्याग का महत्तु था हम आप से पूछें दो राजा बताईए जो सबसे बड़े महान माने गए भारती संस्कृति में राजा राम और राजा हरिच्चन दोनों इसलिए कि त्याग किया इसलिए नहीं कि बड़ा बड़ा इलाका एलेक्जेंडर दे ग्रेट फितरे कबजा कर लिया अब मैं एक आप उधार देता हूँ वो त्याग कैसे समाज में रचा बसा था हमारे पूज्य संतों में से एक हुए संतर अभिदास काशी के रहने वाले थे उनके पास भगवान राम की एक मूर्ती थी काशी नरेश उनके पास गए कहा जाता था इतनी सिध्ध मूर्ती है आप क्रपिया इसे मुझे दे दीजिए ऐसी मूर्ती राजा के पास होनी चाहिए राजभवन में ना कि मैं इस मूर्ती के वेट का दस गुना सोना आपको दे दूँगा उन्होंने मना कर दिया उन्होंने का जी इसके वेट का सो गुना सोना उपर तर उतना भर लीजिए उतना मैं आपको देने को तयार हूँ तो एक बार उनकी पत्नी का मना आया कि वह ऐसा बढ़ी आफर नहीं मिलेगा अब हमें इसके विचार कर लेना चाहिए रहिदास ने क्या जवाब दिया एक ए मोरो राम नाम धन एक ए मोरी आसा उ धनाई है इचले जई है ना चहें भगत रहिदासा मना करें रहिदास जी क्या थे वो जूते बनाते थे आज की परिभाशा के नुसार दलित थे अब आप आईए संथ कबीर जुलाहा थे आज की परिभाशा के नुसार OBC जब उन्ह उन्होंने उनके बेटे ने भगवान के भजन के वज़ा पैसा कमाना शुरू किया तो कबीर ने क्या कहा उनके बेटे का नाम था कमाल उन्होंने का बूड़ा वंस कबीर का उपजा पूथ कमाल और हरिका भजना चोड़के घर ले आया माल यानि उन्होंने उसके डिसकाट आप क्या आग में रहके दिखाएंगे अब आप आईए मीरा भाई राज परिवार की थी आज के हिसाब से फॉर्वर्ड और उन्होंने क्या कहा पायो जी मैंने राम और अतन धन पायो और जनम जनम की पूजी पाई बाकी सबें लुटाएं उन्होंने भी पैसे की तरफ में और अंत में ये सब एकी कंटेम्प्रेरिय हैं तुलसी दाज जन्होंने राम चरित मानस लिखी वो ब्रामन्ट थे फॉर्वर्ड आज के जमाने के साब से कहा जाता अकबर उनके पास गए अकबर ने कहा कि आप हमारे दर्बार में आकर इस्थान ग्रहन करिए हम आपको 30,000 की मनसबदारी वस मैकसिमम साथ हियार का मतलब हुआ कि राजा के बाद सबसे बड़ा स्टेटर साब कहोगा तुलसी ने कहा जवाब दिया हम तो सेवक राम के हीओ धरे धर्बार हमारे तो हुर्दे में भगवान राम का धर्बार धरा हुआ है तुलसी काब होएंगे न दरीबों को पिला दी जाती है ताकि अमीर उस पर हुकूमत करता रहे पर यहां ऐसा नहीं था मैंने दिखाया समाज का निचला वर्ग हो मध्यम वर्ग हो उच्च वर्ग हो राज करने वाला वर्ग हो सबने कहा जो त्याक करेगा वो महान होगा इसलिए हमारे महत्मा मायावी रावन साधू का वेश बना के आता है सुख्ष मुदर्ष्ट से इसको समझिए और आश्वस्त रहिए कि वो चाहें कितना भी मायावी हो अंत में विजय हमारी ही होगी क्योंकि हम आज दुनिया के यंगेस्ट नेशन है जैसा भी नलपर जीने का ना कि वह पीपल दुनिया के सबसे युवा देश हैं ये सत्य हैं मगर ये सत्य कररेके हैं हम सबसे युवादेश और सबसे प्लफिता हैं तो योगर sekali हमारा भूत काल है और कर लाट व्यस्त कुर्शान को से हम बचे रहें तो कहीं कोई संदे नहीं एक पंक्ति कहकर समाप्त करूंगा कि गौरव शाली था भूत भविश्यत भी महान है अगर समाले आप उसे जो वरतमान है